Hello friends, Ashu's cooking magic से मैं आशु आप सबका स्वागत करती हूँ। तो आज का video बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के video में मैं आपको बताऊंगी कि छिपकलियों से आपको छुटकारा कैसे मिल सकता है। गर्मी के मौसम में छिपकलियाँ बहुत तादाद में बाहर आ जाती हैं और साथ में जैसे ही बारिश का मौसम आता है छिपकलियाँ बहुत ज़्यादा तादाद में बच्चे दे देती हैं। छिपकलियों के बच्चे छोटे-छोटे होते हैं, वो आपके घरों के अंदर भागते हैं, खासकर वो किचन में, अलमारी के पीछे, वॉशरूम में, हर जगह पहुंच जाते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि छिपकलियों को भगाने का बहुत ही असरदार तरीका। इसको जब आप एक बार ट्राई कर लेंगे आपको सच में छिपकलियों से छुटकारा मिल जाएगा। तो video को पूरा एंड तक देखिएगा। video पसंद आए तो LIKE, SHARE और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको खाने के video के साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट हैक के वीडियोस भी देखने को मिलते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए छिपकलियों से छुटकारा पाने का तरीका देखते हैं।
सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ सामान दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिया है डिटॉल। डिटॉल सबके घर में होता है, तो डिटॉल आप ले लीजिए। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि डिटॉल नहीं है तो सेवलॉन रख लें, लेकिन सेवलॉन और डिटॉल में फ़र्क ये होता है कि डिटॉल की जो स्मेल होती है ना वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और डिटॉल थोड़ा सेवलॉन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। छिपकलियों को इससे बहुत प्रॉब्लम होती है, तो आप डिटॉल ही लीजिएगा। साथ में मैंने प्याज का रस लिया है। तो प्याज के रस को मैंने पहले मिक्सी में प्याज को पहले पीस लिया था, फिर उसको छन्नी से छान लिया है। तो ये प्याज का रस है, एक पूरी प्याज का रस है। साथ ही में मैंने लिया है साइट्रिक एसिड यानी कि नींबू सत। साइट्रिक एसिड बहुत पावरफुल होता है और इससे छिपकलियों को बहुत एलर्जी होती है। अगर ये आप छिपकलियों के ऊपर छिड़क देंगे या इसको पानी में घोल के डाल देंगे ना तो छिपकलियाँ बहुत जल्दी भागती हैं। तो साइट्रिक एसिड ले लिया है, बहुत आसानी से आपको बाज़ार में, मार्केट में या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाता है। बहुत ही सस्ता होता है, महंगा भी नहीं होता है। बस ये तीन इंग्रेडिएंट है। साथ में मैंने एक बॉटल ले ली है इस तरह की स्प्रे बॉटल, ये सबके घर में होती है। अगर नहीं है तो आप बाज़ार से ख़रीद लीजिए, तीस चालीस रुपए की कोई भी स्प्रे बॉटल आपको आसानी से मिल जाएगी। तो बॉटल हमारी तैयार है, अब बनाते हैं पावरफुल स्प्रे। तो सबसे पहले हम बॉटल के अंदर डाल देते हैं प्याज का रस। तो इस तरह से हमने एक पूरी प्याज को मिक्सी में पीस लिया था, उसका रस निकाल लिया, वो डाल दिया है। डिटॉल डाल देंगे हम एक ढक्कन के करीब, तो डिटॉल हम डाल दे रहे हैं इसमें, डिटॉल भी हमने डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे साइट्रिक एसिड। साइट्रिक एसिड अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह पे विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर साइट्रिक एसिड मिल जाए ना तो बहुत पावरफुल ये घोल बनेगा। तो हमने आधा चम्मच के करीब साइट्रिक एसिड डाल दिया है। अब हम इस सारे मिक्सचर के अंदर डाल देंगे एक ग्लास के करीब पानी। एक ग्लास या आधा ग्लास आप पानी डाल दीजिए, थोड़ा गाढ़ा ही मिक्सचर हो। और इस पूरे मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, बस एक बात का ध्यान रखिएगा, ये मिक्सचर हमको खाने की चीज़ों से और बच्चों से दूर रखना है। अगर आपके घर में पालतू जानवर है तो आप उससे भी दूर रखिएगा, इस बात की आपको सावधानी बरतनी है।
विशेष ध्यान दीजिएगा। बस ढक्कन हमने लगा दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। खूब अच्छे से आप इसको शेक करिए जिससे कि डिटॉल, साइट्रिक एसिड, प्याज का रस और पानी, ये सारी चीज़ें आपस में मिल जाएं और ये अच्छे से फिर असरदार घोल बन जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हम स्प्रे करेंगे ना तो आप इसको छिपकली के ऊपर भी डाल देंगे ना तो छिपकली भाग जाएगी। वैसे हम इसको उन उन जगह पे डालेंगे जिन जगहों से छिपकलियाँ आपके घर में एंटर करती हैं। तो इस बात का देखिए पता आपको खुद लगाना पड़ेगा। तो चलिए हमारा ये मैजिकल स्प्रे तो तैयार हो गया है। तो इसको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बताती हूँ। बस दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, बच्चों से, पालतू जानवरों से और खाने पीने की चीज़ों से आप इसको दूर रखिएगा। और जहाँ पे आपके खाने पीने के बर्तन हैं उस पर भी मत डालिएगा क्योंकि डिटॉल हार्मफुल होता है। चलिए तो इसको स्प्रे करना बताती हूँ। जैसे कि मेरे किचन में ये विंडो है और इसमें छेद है तो यहाँ से छिपकली बहुत ज़्यादा एंटर करती है। इस तरह की जो झिरियाँ होती हैं वहाँ पे भी छिपकली आती हैं तो स्प्रे कर दीजिए। किचन के बाहर वाली जो बालकनी होती है वहाँ पे ज़रूर स्प्रे कर लिए करिए, पाइप के पीछे करिए, जो खिड़कियाँ हैं आपके घर के बाहर की तरफ उस पर स्प्रे कर दीजिए। देखिए विंडो से ही छिपकलियाँ अंदर आती हैं, पाइप के पीछे ज़रूर करिएगा। वॉशरूम की जो खिड़की होती है बाहर की तरफ और अंदर की तरफ दोनों तरफ से आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। ये वो जगह है जहाँ से छिपकलियाँ बहुत आसानी से आती हैं। पाइप के पीछे कर दीजिए, जो भी इस तरह की पाइप होते हैं, डंडे होते हैं, अलमारी होती है, वहाँ कर दीजिए। किचन का दरवाज़ा या आपके बेडरूम का या जो भी रूम का दरवाज़ा उसके चारों तरफ कर दीजिए। और हमारे घर का जो एंट्रेंस होता है वहाँ पे भी छिपकली आती है, तो एंट्रेंस में जो नीचे झिरी होती है ना, इस पर भी आप स्प्रे कर दीजिए। और एक बात, ये आपको हमेशा करना पड़ेगा, ये मत सोचिए आपने एक बार स्प्रे कर दिया फिर आपकी छिपकलियाँ आना बंद हो जाएंगी। तो दोस्तों इस चीज़ को मैं बहुत क्लियरली बता दे रही हूँ कि ये काम आपको तीन से चार दिन में बार बार रिपीट करना पड़ेगा, तभी आपको छिपकलियों से छुटकारा मिलेगा।
तो आज के video में आपने देखा कि छिपकलियों को भगाने का क्या तरीका है, तो इस तरीके को ज़रूर अपनाइए और अगर आपको इसका रिज़ल्ट अच्छा मिले या आपको इसका रिज़ल्ट ना मिले तो भी आप मुझे दोनों ही कंडीशन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोग के सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ, सब कमेंट्स के मैं रिप्लाई करती हूँ और आप लोग किस किस शहर से मेरा video देख रहे हैं वो भी मुझे अपने शहर का नाम लिख के बताइए। video पसंद आए तो LIKE, SHARE और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे प्यारे से यूट्यूब परिवार का आप सदस्य बने। अपना ख्याल रखिए, हम फिर मिलते हैं इसी तरह के एक मज़ेदार यूज़फुल video के साथ। Bye bye and take care.